जहाँ पूरा देश कोरोना की चपेट में जूझ रहा है, वहीं ब्लैक फंगस भी लोगों के बीच कहर मचा रहा है। तो दोस्तों, आइए हम आज जानते हैं ब्लैक फंगस के बारे में कि यह किसे इफ़ेक्ट करता है और इससे बचने की क्या सावधानियाँ हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि यह जो ब्लैक फंगस है, यह ब्लैक फंगस अक्सर फंगस कमज़ोर इम्यूनिटी वालों पर अटैक करता है। जिसकी इम्यूनिटी कमज़ोर है उन्हीं पे अटैक करता है। खासकर अगर देखा जाए तो यह कोविड-19 से प्रभावित हो चुके लोगों एवं डायबिटीज़ के लोगों के बीच अटैक करता है। डायबिटीज़ में खासकर जो स्टेरॉयड के कारण उनकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है, उस पर अटैक करता है। तो ओवरऑल अगर हम कह सकते हैं कि यह कमज़ोर इम्यूनिटी वालों पर अटैक करता है, तो इससे डरने की कोई ख़ास बात नहीं है। यह वातावरण में मौजूद होता है, खास करके मिट्टी में अधिक पाया जाता है, ऐसा डॉक्टर त्रेहन के अनुसार कहा गया है। तो दोस्तों, हम लोग स्वच्छ स्वच्छता रखें। आगे चलते हैं और हम बात करते हैं कि कैसे जानें कि फंगस का इफ़ेक्ट हो चुका है। अगर ब्लैक फंगस का अटैक हो चुका है तो उस समय आने वाली दिक्कतों को हम जानते हैं। इनमें नाक में दिक्कत, सिर दर्द, चेहरे के एक हिस्से में दर्द व सूजन आ जाती है, पलकें सोच सोचने लगी हो, मतलब सूजने लगी हो, सॉरी, पलकें सूजने लगी हो, चेहरा का रंग बदल गया हो, दांत हिलने लगे हों, ये सब लक्षण फंगल इफ़ेक्ट के कारण देखे जा सकते हैं। और आगे जब बात करते हैं, यह फंगस का इफ़ेक्ट अगर आपके फेफड़े तक पहुंच गया हो तो इसके बारे में हम कैसे जानेंगे। तो इसमें सबसे पहले बुखार का आना, सांस लेने में दिक्कत होने लगी हो, कफ और खंखार जो आता है उनमें खून आने लगा हो, सिर में दर्द तथा धुंधला दिखाई देने लगा हो। तो दोस्तों, आप लोगों को बता दें कि हाल के केस में ऐसा देखा गया है कि इस ब्लैक फंगस के इफ़ेक्ट के कारण बहुत लोगों की आंखें भी चली गई। तो दोस्तों, आप हमेशा स्वच्छता बरतें और हाथों को धोते रहे। साथ ही साथ अगर जो कोरोना पेशेंट मतलब कोरोना से रिकवर हो चुके हैं वो भी सावधानी को बरतते रहें। धन्यवाद।